तो कैसे है आप लोग हेलो इस वीडियो में पढ़ने वाले क्लास 12 एकसाइस 2.2 2.2 के उपर मैंने एक और वीडियो अप्लोड किया है फिर इंट्रोडक्शन मेट्रैसेज का एंड एकसाइस 2.1 के पर वीडियो है आप देख लेना लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा या फि करना है होगा लिंक ओके तो start करते है फूर्थ कोस्षन एकसेस 2.2 का एकसेस 2.2 का फूर्थ कोस्षन है ए ये एकस मैट्रिक्स दीया हुआ है अमें ये एकस मैट्रिक्स दीया है तो करना क्या है बहुत इसी है देखो और एक बात मैं और कहादू अगर आप लोगों ने पहले के वीडियो नहीं देखे तो प्लीज वो पहले का वीडियो देख लेना तो यह काफी इसी हो जाएगा समझने के लिए इसके पिछले वीडियो देख लेना तो यह x वाले term को मैं इधर पही रहने देता हूँ बाकी सारे term को equals to के दूसरे तरफ fake देते हैं तो 5x equals to 5x इधर अगर बाकी सारे term को equals to के दूसरे तरफ क्या कर दते हैं fake दते हैं तो c as it is अब plus 3a जाएगा minus 3a होगा minus 4b equals to के इस तरफ जाके plus 4b इधर 5x बचाओ 5 को बात में fake हैं अब इसको रखते हैं अब यह fake दोगे तो x अकेला बढ़े जाएगा तो 5 को बात में fake हैं तो 5x equals to c c क्या दिया हुआ है 2, 4, minus 1, minus 4, minus 3, 6 minus 3a a matrix कहा है 1, minus 2, 3, minus 5, minus 6 0 ओके फिर plus 4 and b matrix b matrix कहा है कि वहने minus 1, minus 2, 4, 2, 1, 5 right, इतना clear, इतना समझ में आएगया होगा अब यह as it is लिख देंगे अब हमने यह multiply करना सीखा था मैंने बताया था, last वाले वीडियो में हमने देखा है तो वापस से में repeat करो minus को as it is रखोगे, minus को multiply नहीं अंदर करोगे सिर्फ 3 को multiply करोगे, minus as it is आएगा, सिर्फ 3 multiply आएगा matrix में, तो क्या बनेगा, 3 1s आ, 3, 3 into minus 2, minus, minus 6 मैंने का, minus इधर ही रहेगा, सिर्फ 3 multiply आएगा, 3 into 1, 3, 3 into minus 2, minus 6 3, 3 is आए, 9, 3 into minus 5, minus 15, 3 into minus 6, minus 18, 3 into 0, 0, right plus, अब 4 को अंदर multiply करेंगे bracket में, 4 into minus, minus 4, minus 8, 16, 8, 4, 20 इतना क्लियर है, अब इसे pause करके, तुम लोग इसका screenshot ले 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 और note डाउन कर लो मैं rough कर रहा हूँ, कोशन, तो अभी और भी rough करना पड़ेगा, तो क्या हमें मिला 5x equals 2, 5x इदर है, 5x equals 2 भी दे solve करेंगे, कैसे solve करेंगे, ये भी सीखा है हमने, तो 2 minus 3 plus minus 4, corresponding values क्या होंगे, सारे corresponding value solve होंगे, 2 minus 3, 2 का corresponding 3, ये तिनों corresponding होंगे ना, ये ये और ये, ठीके, तो 2 minus 3 plus minus 4, 2 minus 3 plus minus 4, minus plus, इसके पास minus ना, minus plus क्या हो जाएगा, minus हो जाएगा, मैं direct कर दे रहा हूँ, नहीं तो ऐसे बहुत लंबा स्टम बढ़ जाएगा, next, ये पहला टम होगे, अब आते second वाले पर, तो 4 minus, 4 minus minus 6, minus minus plus 6, okay, now plus, फिर minus 8, plus minus minus 8, समाज मैं, okay, now next, minus 1 minus 9 plus 16, minus 1 minus 9 plus 16, next, minus 4 minus, दे गो minus 4, फिर minus, next, minus 15, minus minus plus 15, right, फिर plus 8, आब आते third पर minus 3, minus minus 8, minus minus plus 18, सॉरी 18 है, फिर plus 4, next, 6 minus 0 plus 20, इतना clear हुआ, अब क्या करेंगे, अब क्या करेंगे, अभी से रफ करेंगे, तो note डाउन करते जाओ, पूरा note डाउन करते जाओ, step by step, अब, क्या होगा, 5x equals 2, अब देखो, minus 3, minus 3, 2 minus 3, minus 1, minus 1, minus 4, minus 5, 4 plus 6, 10, 10 minus 8, 2, minus 1, minus 9, minus 10, minus 10 plus 16, minus 10 plus 16, कितना होगा, 6, minus 4 plus 15, minus 4 plus 15 होगा 11, 11 plus 8, 19, okay, minus 3 plus 18 होगा 15 plus 4, ये भी 19, 6, ये 0 कहा, 6 plus 26, ये हमें क्या मिला, 5x, हमें क्या चीज़, सिर्फ x चाहिए, ओके, तो x, 5 ये वो x के साथ multiply, तो equals 2 के दूसरे दर आप जाके, divide होगा, divide होगा, मतलब वो क्या बन जाए, का 1 by 5, matrix, ओके, तो ये हमारे x की value मिल गए, तो इधर फर्स, sorry, fourth question क्या होता है, complete, तो students, next question पढ़ने से पहले, हमें एक topic पढ़ना पढ़ेगा, topic कौन सा है, वो transpose of a matrix, transpose of a matrix, transpose of a matrix होता क्या है, काफी easy है, ध्यान दो, transpose of a matrix क्या होता है, let me example ले ले तो, एक matrix, 2, 3, 5, 4, 5, 6, 1, 0, 9, यीक matrix है, अगर मुझे त्रांसपोस निकलना है, तो सबसे पहले transpose, अगर इसका में transpose निकलना लो मा, तो उसे denote कैसे क्यांगे, उसे लिखेंगे, कैसे, a matrix के लिखेंगे, तो a transpose को कैसे लिखेंगे, a power t, a power t, ओके, a और power में t, और क्या करना है, ऌने मिल्में करना है जो भालम भंजाएगा गो कन फुजिंग लग रहा है कि इधर मैंने क्या क्या रोग को कॉल्म r bna do आ एक क्या बन गया क्या कॉलंब । क्या क् सेकंड्रो क्या क्वंसल है को समझ मैं रहा है, first row, first column, second row, second column, third row, third column, बस हो गया, देखो, row क्या बन गया, column, और देखो, column क्या बन गया, row, row बन गया, column, और column बन गया, row, समझ मैं रहा है, तो यह transpose है, काफी easy, चिंदी सा topic है, ठीक है, तो इस पर भी हम लोग एक sum ले ले लेते हैं, next question है, question number fifth, A matrix दिया, हमें क्या find करना है, A transpose का transpose, तो हमेशे एक चीज़ यहाद रखो, A transpose का transpose हमेशा A equal आएगा, B transpose का transpose हमेशा B के equal आएगा, C transpose का transpose C के equal आएगा, S Z तक जाओ, या कहीं पर भी जाओ, किसी चीज़ का transpose का transpose, उस चीज़ के equal आएगा, तो हमें पता है कि भाई, यह solve करके वापस यही मिलने वाल है, लेकिन क्या करें, solve तो करना ही पड़ेगा, marks मिलेंगे नहीं नहीं तो, ठीक है, तो solve करते हैं, तो पहले क्या करते हैं, पह A transpose निकाल लेते हैं, तो मैंने A transpose क्या बोला, row बन जाएगा column, तो first row, first column, second row, second column, ठीक है, यह मिलके A transpose, अब A transpose का film से transpose करना है, A transpose का दोबारा transpose किया मैंने, ठीक है, तो again क्या होगा, row बन जाएगा column, first row, first column, second row, second column, third row, third column, simple, क्या मिला हमें, वापस से भई मिल गया ना, ठीक है, यह से चिंदी सा question को लोग दे देते हैं, और फिर solve करने बोलते हैं, मतलब sense ही नहीं है, क्या sense ही भई इस बात के, वापस से solve करके ही मिला, ठीक है, तो इतर वे 5th question होता है, complete, okay, students, next, next sum, पढ़ने के लिए हमें, दो topic पढ़ने पढ़ेंगे, तो, कौन से topic, एक symmetric, और दूसरा है, skew symmetric, कौन सा repeat करो, घर पे repeat करो, लेकिन करो symmetric, घर पे repeat करो, ता कि मभी बपो को लगे तो यार, बच्चा बेटरूम में क्या देख रहे हैं, मुबैल पे, पढ़ेंगे वीडियो देख रहे हैं, तो इस अपता चले इसलिए बोलो, symmetric और से use symmetric, ठीक है, अब बचलो, गौर से देखना इस board को, नजरे मत हटाना है इस board से, ठीक है, नजरे हटा है, दुरगटना गटी, ओके, तो, start करते हैं, symmetric matrix क्या होती, अगर A matrix और A transpose equal आया, तो हम उस matrix को symmetric matrix कहेंगे, पहले condition देख लो, मैं example भी देता हूँ, ठीक है, skew symmetric में क्या है, अगर A matrix और negative of A transpose equal आया, तब हम उस matrix को skew symmetric हैंगे, example, example ले लेता हूँ, अगर इधर A, H, G, G, H, B, F, F, C, एक matrix है, ठीक है, A matrix, ओके, ये क्या है, ये क्या है, A matrix, अब ये matrix, हम लोग क्या करते है, A transpose लेते, देख ते equal आता है क्या, अगर equal आया, तो हम इससे क्या कहेंगे, symmetric matrix कहेंगे, तो A transpose लेते हैं, मैं A transpose लेता हूँ, चलो A transpose ले ले, A transpose हमने अभी सीखा था, क्या सीखा था बच्चो, वापस बोलो, घर पे, बोलो, तब ही ममी अपको लग रहा है, बच्चा पढ़ रहा है, मैं तो doubt करेंगे तुमारे पर, ठीक है, तुमारे, ऐसे हरकते ही होंगे, ऐसे ऐसे नहीं करते है, ठीक है, अब A, H, G, ठीक है, A transpose ले रहे हैं, A transpose हमने क्या बढ़ा था, रो का कॉलम, सेकेंड रो का, सेकेंड कॉलम, थर्ड रो का, थर्ड कॉलम, राइट, ये दोनों equal है, आये का equal, आये ना equal, A equals to A transpose, equal है, मतलब मैं क्या कह सकता हूँ, हमारा A matrix क्या है, symmetric matrix है, इतना समझ में आ रहे है, अब एक उसका भी example ले लेते हैं हम लोग, एक example ले ले है, मैंने 0, 4, minus 1, minus 4, 0, 5, 7, minus 5, 0, ठीक है, अगर मैं ये निकालता हूँ, A transpose निकालता हूँ, उसका negative लेता हूँ, तब भी ये मिला मुझे, तब मैं इस matrix को skew symmetric, दोनों मैं difference ले रहे ह मैं इधर पर जगह बना लेता हूँ, थोड़ा सा, तो क्या करता हूँ पहले, A transpose निकालता हूँ, A transpose, तो row क्या बन जाएगा, column, second row, second column, third row, third column, अगर गदो, तुम लोग को row और column भी नहीं पता, तो उसके लिए मैं कुछ कर नहीं सकता, ठीक है, तुम लोग रो और column तो पत अब negative ले लेते हैं, negative ले लेते हैं, minus, इधर ही minus, यह minus क्या होगा, सब के साथ multiply होगा, right, तो क्या बन जाएगा, इधर लेता हूँ, ठीक है, minus 0 के साथ जाएगा, तो 0 कुछ फरक नहीं पड़ता भई, लेना देना नहीं, उसे minus आए, plus है, कुछ आए, ठीक है, तो, minus minus plus 4, य यह minus 7, यह minus 4, फिल 0 के पास जाएगा, 0, minus minus, plus 5, minus 7, minus, plus 7, यह minus 5, यह 0, ओके, यह, और यह matrix, equal है, क्या, जर्द देखो, ध्यान से, गौर से, गौर से, है ना, equal, आए ना, equal, मतलब, हमें क्या मिला, किसके equal मिला, minus A, के, transpose के मिला, मतलब, मैं, इस matrix को, skew symmetric matrix, कह सकता हूँ, ठीक है, अब इधर पर, यह, दो topic clear होगा है, इसके पर, हम लोग, sum ले ले लेते, ओके, next question, 7th one, 7th one, 6th one, similar था, 5th के जैसे, इसलिए, वो नहीं क्या, कुछ तुम लोग भी करो, क्या, sum मैं ही करके दूँ, ठीक है, 7th matrix के लिए, हमने क्या condition पढ़ा था, A equals to A transpose, मतलब, यह matrix, और इसका transpose क्या होंगे, equal होंगे, तो मैं इधर लिख देता हूँ, A matrix, 1, 3, 5, A, B, minus 5, minus 7, फिर, minus 4, C, 0, A equals to A transpose, इसका transpose करेंगे, इसका transpose क्या होगा, 1st row, 1st column, 2nd row, 2nd column, 3rd row, 3rd column, ओके, समझ मैं रहा है, अब compare करो, हमेशे याद रखो, corresponding, अगर 2 matrix equal है, ध्यान से सुन लो, मेरी बाद ध्यान से सुन लो, ठीक है, volume तेज करो, ध्यान से सुन लो, अगर 2 matrix equal है, तो उनके corresponding value भी equal रहती है, क्या होती है, corresponding value भी equal होती है, ठीक है, क्या होंगी, equal होंगी, equal होंगी, यह सारे equal होंगे, समझ मैं आ रहा है, ठीक है न, समझ मैं आ रहा है, देखो, तुम लोंको a, b, c, छोड़कर सब equal मिल रहा हो, देखो, one, one equal है, minus seven, सौरी, इधर सी है, minus five, minus five equal है, है न, फिर, zero, zero equal है, समझ मैं रहा है, तो a, b, c वाले value ही, फागी, छोड़कर बागी सब equal देख रहे है, ठीक है, तो, तो, देखो, इधर पे, b, किस के equal होगा, three by five के equal होगा, b equals to three by five, देखो, उपर से भी, b equals to three by five, मिल रहा है, न, equal होते है, A किसके equal होगा minus 4 के corresponding हुआ A किसके equal होगा minus 4 के देखो इदर से भी करोगे तो वही आएगा A किसके equal होगा minus 4 के now C C किसके equal होगा minus 7 के C किसको equal होगा minus 7 के समाझ महा रहे है तो इदर पर होता है 7th question Cleveland अब आता है next 8th question 8th question में यह बदल के skew symmetric दे दिया है तो मुझे लगता है उतने तो समझदार हो तुम लोग पहले minus skew symmetric मातर a equals to minus a transpose a equals to, जैसे मैंने इधर a transpose किया वैसे तुम लोग इधर minus a transpose कर लो, compare कर दो easy है, ठीक है तो a twin भी तुम लोग कर सकते हो नहीं कर सकते, तो मुझे बोलो मैं solve करके दे दूँगा, ओके तो students हमारा आज का जो वीडियो है, वो होता है समाप तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करें तो सब्सक्राइब करिए और जादा से जादा इस वीडियो को share करिए, जादा लोगों तक समाप सेवा करिए, ओके थैंक यू वेरी मच